Hello friends, welcome to Darshna's kitchen. आज मैं आपको बताऊंगी कि घर पर whipping cream कैसे बनानी है और इसको केक पर अप्लाई कैसे करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। cream को बीट करने के लिए हमें चाहिए इलेक्ट्रिक बीटर 180 वोल्ट का ये हमारे पास ये बीटर है। आप कोई भी वोल्ट का बीटर यूज़ कर सकते हो। व्हिप के लिए हमें ये दो हुक की ज़रूरत रहेगी। यहाँ पर मैंने ली है ये goldenmark की cream जो माविस कंपनी की है। cream के लिए मुझे कोई भी कंपनी ने स्पॉन्सर नहीं किया है, मैं सिर्फ आपके लिए ये बता रही हूँ। ये cream बेस्ट है, चाहे कितने भी वोट का आपका बीटर हो, आपकी cream कभी भी फेल नहीं होगी। cream को हम इस तरह से हिला देंगे, उसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे। यहाँ पर cream बनाने के लिए हमें यूज़ करना है इस तरह का बड़ा बर्तन, जिसके अंदर हम सारी cream ऐड कर लेंगे। अब हम लेंगे इलेक्ट्रिक बीटर, जिसको पहले एक स्पीड पर हम चलाएंगे। तीन मिनट तक हमें एक स्पीड चलाना है। इसके बाद cream थोड़ी गाढ़ी बनने लगेगी। cream काफ़ी सारी गाढ़ी बनने लगी है, पर फिर भी हमें और इसे चलाते रहना है। आप देख रहे हो cream गाढ़ी दिख रही है, 60 टू 70 परसेंट ये हो गई है। अब हम इसकी स्पीड बढ़ाकर कर देंगे सेवन पर। मेरे बीटर में यहाँ पर सेवन, सेवन तक की स्पीड है तो मैं सेवन कर रही हूँ। आपकी स्पीड अगर फाइव तक है तो आप फाइव तक कर लीजिए। लास्ट स्पीड पर हमें इसे और भी चलाते रहना है, दो मिनट तक और हम चलाएंगे। आप देख सकते हो cream गाढ़ी हो गई है। हुक पर मैंने ये थोड़ी सी cream लेकर इस तरह से पटक रही हूँ तो बिल्कुल भी cream नीचे नहीं गिर रही है। उसकी डिज़ाइन, उसका जो भी cream का टेक्सचर है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब है cream हमारी अब बनने को एकदम से तैयार है। अब हम थोड़ा सा एक मिनट और चलाएंगे। बार-बार टेक्सचर को हमें चेक करते रहना है। अगर आपकी cream और भी ज़्यादा बीट हो गई तो वो आपकी cream फेल हो जाएंगी, उसमें से बटर निकलने शुरू हो जाएगी। तो देख सकते हो हमारी cream अब बिल्कुल भी बनकर तैयार है। बीटर को कर देंगे बंद और ये देखिए हमारी cream अब बनकर परफेक्ट तैयार है। होममेड cream बनकर हमारी तैयार है। आपको ये cream बनाने में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी सॉल्यूशन चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक, शेयर, subscribe कीजिए, बेल बटन दबाना कभी ना भूलें। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।